Lachha paratha हम में से किस किस को पसंद है? I guess हम सभी को पसंद है। और उसके साथ पनीर बटर मसाला मिल जाए तो और ही अच्छा लगता है। क्योंकि हम लोग रेस्टोरेंट जाते हैं तो बेसिकली यही मंगाते हैं। तो चलिए Friends, इसकी रेसिपी मैं आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले एक बाउल में हम लोग ले लेंगे दो कप गेहूँ का आटा। इसमें थोड़ा सा हम लोग मंगरेल मिला देंगे, आधा चम्मच नमक मिलाएँगे, दो चम्मच यहाँ पे कुकिंग ऑयल मिलाएँगे और सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट सा आटा हमें गूँथ के तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक सॉफ्ट सा आटा गूँथ के तैयार कर दिया है। अब आधा चम्मच इसमें तेल डाल करके इसको रेस्ट के लिए हमें छोड़ देना है। उसके बाद यहाँ पे 250 ग्राम पनीर ले लिया है, जिसको मैंने डाइस में काट लिया है। फिर आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर मिला करके इसको हम लोग एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। ट्रांसफ़र करके इसको हम लोग अच्छे से टॉस करेंगे ताकि सारे मसाले पनीर में मिक्स हो जाए। और उसके बाद एक पैन गरम करेंगे, इसमें हम लोग डाल देंगे दो बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, एक तेज़पत्ता डालेंगे। उसके बाद कुछ खड़े मसाले डाल के इसको थोड़ा सा हमें दो मीडियम साइज़ के प्याज को ऐसे रफली काट करके लाइट ब्राउन होने तक हम लोग फ्राई करेंगे। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए, इसको भी इसी तरीके से बड़े साइज़ में काट करके डाला है। इसको भी हम लोग दो मिनट तक फ्राई करेंगे। इसी के साथ हम लोग इसमें डाल देंगे मगज का बीज और इसको भी थोड़ी देर हम लोग फ्राई करेंगे। तो देखिए मैं ऐसे डाल करके थोड़ी देर इसको फ्राई करूँगी और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी काजू। तो काजू बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है पनीर बटर मसाला के लिए, तो आप कोशिश कीजिएगा कि काजू इसमें ज़रूर ऐड करें। तो काजू को डालने के बाद भी थोड़ी देर इसको हम लोग ऐसे फ्राई करेंगे। उसके बाद दो सूखी मिर्च डाल देंगे। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च है, यानी कि वो खड़े वाले कश्मीरी लाल मिर्च है, तो आप उसको भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि प्याज वगैरह अच्छे से भून चुके हैं। अब इस स्टेज पे पानी डाल करके थोड़ा सा नमक डालेंगे, आधा से भी थोड़ा सा कम नमक डाल करके इसको हम लोग ढक के पकाएंगे। तो मैं यहाँ पे इसको लगभग मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट इसको ढक के पका रही हूँ। तो पानी आप लोग देख सकते हैं थोड़ा बहुत इसमें है। अब इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद दूसरा पैन ले लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल डालेंगे और जो पनीर हमने मैरिनेट करके रखा था इसके बाद इसमें डाल देंगे। पनीर को हम लोग ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, एकदम लाइट ब्राउन होने तक ही इसको फ्राई करेंगे। अब देखिए टमाटर प्याज वगैरह ठंडा हो चुका है। अब मिक्सी के बाउल में डाल करके इसका पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना करके एक इजी तरीका मैं बताती हूँ। एक छन्नी ले लेंगे और ये जो पेस्ट है उसको ऐसे घुमाते हुए चम्मच से दूसरे कटोरी में ट्रांसफ़र करेंगे, ताकि ये जो बचा हुआ खड़े मसाले वगैरह जो भी कुछ है ना, ये देखिए ये सब हमें नहीं चाहिए, तो ये वेस्ट है। अब देखिए पेस्ट का जो कंसिस्टेंसी है एकदम क्रीमी वाला आया है, तो बस हमें यही चाहिए। उसके बाद उसी पैन में जिसमें पनीर फ्राई किया था उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट बटर डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े टुकड़े बटर का डाला है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर उसका कच्चापन जाने तक इसको फ्राई कर लेंगे। फिर यहाँ पे देखिए मैंने दो हरी मिर्च को ऐसे काट करके डाल दिया है। उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, फिर हल्दी डाला है, फिर नमक डाला है और उसके बाद मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाल के सबको अच्छे से फ्राई कर लिया है। उसके बाद देखिए जो क्रीमी वाला टेक्सचर हमने बना के रखा था, यानी कि पेस्ट, उसको इसमें डाल करके मिक्स करेंगे तो इसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। आप लोग देखिए एकदम कलर बहुत सुंदर सा आता है। इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने टमाटो केचप डाल दिया है। आपके पास टमाटो प्यूरी है तो आप लोग वो भी डाल सकते हैं, लेकिन टमाटो केचप डालने से कलर उसका और भी अच्छा आता है। तो टमाटर केचप डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसको हम लोग ढक देंगे। ढक करके इसको पकाएंगे तो आप लोग देख सकते हैं कि मसाला रेडी है, क्योंकि इसमें ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो गया है। फिर इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम। तो फ्रेश क्रीम डालने के बाद जो पनीर हमने फ्राई करके रखा था उसको डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम लोग ड्राई रोस्ट किया हुआ कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी डालने से ना इसका खुशबू बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप लोग भी एक बार इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा। अब देखिए इसमें से ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो गया है, तो पनीर बटर मसाला बनके तैयार है। तो अब इसको एक साइड में रखेंगे। जो आटा हमने गूंथ के रखा था उसको ऐसे पंच मारते हुए फिर से
गूंथ लेंगे ताकि आटा और भी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैं ऐसे डिवाइड कर ले रही हूँ और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा वाला हम लोग डो निकालेंगे ताकि lachha paratha अच्छे से बन पाए, क्योंकि lachha paratha बनाने के लिए ना हमें थोड़ा सा बड़ा वाला डो चाहिए होता है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जितना आटा हमने लगाया था उसमें हमें छः डो बन करके तैयार हुआ है। उसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने एक चकला ले लिया है और उसके ऊपर में ये डो को रख दिया है और थोड़ा सा इसको चपटा कर लिया, ऊपर से सूखा आटा लगा लिया है। अब इसको बेलना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैं गोल गोल करके ये रोटी बना रही हूँ और इसका साइज़ थोड़ा सा हमें बड़ा रखना है और इसको थोड़ा सा पतला भी करना है। तो आप देखिए मैं आज ना दो तरीके से आप लोग को lachha paratha बनाना सिखाऊंगी। एक तरीका तो हो गया इसी तरीके से, मतलब फोल्ड करते हुए रोटी को उठाते हुए हम लोग अंदर की तरफ इसको फोल्ड करते जाएंगे। और दूसरा तरीका भी मैं आप लोग के साथ जल्दी शेयर करूंगी, तो आप लोग ये तरीका देख सकते हैं। अगर आप लोग को ये इजी लगता है तो आप लोग इसी तरीके से भी बना सकते हैं। अब क्या करेंगे ना, ये इसको अंदर की तरफ इसको फोल्ड करेंगे। तो आप लोग देखिए मैं आप लोग को बस दिखा रही हूँ कि किस तरीके से करना है। बिल्कुल हल्के हाथ से इसको करना है और जो लास्ट वाला पोर्शन है इसको साइड में दबा देना है। अब कुछ सूखा आटा इसमें ऊपर से लगाना है, हल्के से प्रेस कर देना है। अब इसको बेलना शुरू करना है। देखिए बहुत ही ईजी था। अगर आप लोग को ये तरीका इजी लगता है तो आप इसी तरीके से कीजिएगा, नहीं तो दूसरा तरीका भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब एक रोटी बना लेंगे, इसके बाद इसमें लगा लेंगे कुकिंग ऑयल, या फिर आपको घी पसंद है तो आप लोग घी भी लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कुकिंग ऑयल लगा लिया है।
अब एक चाकू ले लेंगे और बीचों बीच इसमें कट लगाएँगे, बिल्कुल सेंटर में लगाएँगे, ऊपर से नहीं। अब जो एक पार्ट है इसको उठाएँगे और दूसरे पार्ट में इसको चिपकाएँगे। अब देखिए इसको ऐसे फोल्ड करते हुए हम लोग ले जाएँगे, बिल्कुल हल्के हाथ से फोल्ड करना है। वैसे कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगा, बस मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ। अब क्या करेंगे ना, जो ऊपर का पार्ट था उसको नीचे रखेंगे और नीचे का पार्ट से उसको इसे दबाते हुए इसको बिल्कुल प्रेस कर देंगे। उसके बाद सूखा आटा लगाएँगे और हम लोग बेलना शुरू करेंगे। तो मैंने आपके साथ दो तरीका शेयर किया है, आपको जो भी तरीका मतलब इजी लगता है आप उसी तरीके से इसको कर लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे दूसरा वाला भी बनके रेडी है। तवा गरम कर लेंगे, यहाँ पे चेक करेंगे टेम्परेचर अच्छे से हुआ है कि नहीं। अब ये lachha paratha सेकना शुरू करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला यहाँ पे lachha paratha हमारा बनके तैयार हो रहा है। तो इसके ऊपर में थोड़ा सा बटर, घी या फिर ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने घी लगाया है, आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं। Paratha का कलर देखिए, मुंह में पानी ना आ जाए तो मुझे बोलिएगा। तो बिल्कुल अच्छे से दबाते हुए इसको सेक लेंगे। अब इसको प्लेट में निकाल करके रख लेंगे हम लोग। फिर दूसरा जो Paratha है सेम उसी तरीके से हम लोग सेक लेंगे, बाकी जितने भी पराठे हैं। अब इसकी प्लेटिंग करना शुरू करेंगे क्योंकि पनीर बटर मसाला भी रेडी है, हमारा lachha paratha भी रेडी है। तो देर किस बात की है, गर्मा गर्म इसको हम लोग सर्व करेंगे। और जो पनीर बटर मसाला का जो ग्रेवी है, कंसिस्टेंसी आप लोग खुद देख सकते हैं, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसे है, लाजवाब है। तो आप लोग भी इसी तरीके से इसको बनाइए कॉम्बो और घर पे ही इसको एंजॉय कीजिए। ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डाल देंगे ताकि हमें बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला ये फील हो। तो Friends, आज का जो रेसिपी है आप लोग को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
सो Friends, मेरा बोलने का तरीका या फिर मेरा बताने का तरीका आप लोग को अच्छा लगता है कि नहीं, ये भी आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो Friends, अगर आप लोग Channel पर नए हैं तो प्लीज़ Channel को Subscribe कर लीजिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। आप लोग तो देखते हैं आठ दस मिनट का वीडियो, लेकिन वीडियो बहुत ही टाइम लगता है। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर, जय जगन्नाथ।